उशोदी पुस्तक एक-एक कदम दा लेक, समाज तब्दीली दे चौरा हेते, दूसरा पाग आइंस्टेन तो किसे ने मरन तो कुछ दिन पहला पुछेया कि तुसी एक वेट दे एक विश्वासी वेट की फरक कर देओ ताइंस्टेन ने किया, मैं थोड़ा जई फरक करदां, जेकर विचारक नूँ सौ स्वाल पुछो तन्य डेल में स्वालां दे सबंदच कहेगा, मैंनू पता नहीं है ते जिस एक स्वाल दे सबंदच नू पता होएगा, वो कहेगा मैंनू पता है, लेकन जिनना मैंनू पता है उनना कह रहे हैं, ये उत्तर अंतिम अखेर नहीं है, अल्टीमेट नहीं है कल हूर भी पता लग सकता है, फिर उत्तर बदल सकता है विचार करनवाले दे कोल बनने हो ये खेर ले उत्तर नहीं हो सकते विचार करनवाले दे कोल सारे सुवालां दे उत्तर नहीं हो सकते जिन्दगी बहुत गुंजलदार है ते जिन्दगी बहुत डूंगा रहस है ते जिन्दगी विच बहुत कुछ अग्यात ते बहुत अनंत है विचार करन वाले नूं दिखाई देंदा है कि अग्यान बहुत वड़ा है ते ज्यान बहुत छोटा है जिवे मस्यादी रात चेक हात विच मिटी दा एक छोटा जा दीवा है, चारे पास ये कनकोर हनेरा है, ती छोटा जा मिटी दा दीवा है तेू जोत वी हर पल बुजी-बुजी हुन दिये मज़ा है कि उस जोत विच सिवाई हनेरे दे और कुछ वी दिखाई नहीं दिनला विचार दे कोल अंतेम उत्तर नहीं हो सकते। विचार दे कोल ज्यादा तो ज्यादा कम चलाऊ उत्तर हो सकते हन। ते विचार दे कोल सारे उत्तर नहीं हो सकते। विश्वास दे कोल सारे उत्तर हन। ते कम चलाऊ नहीं हन। ultimate हन, आखरी हन, विश्वास ते लई सब पता है, कुझ अग्याथ नहीं है, कोई रहास नहीं है, उनु परमातमादा का टिकाना भी पता है, स्वारग ते नर्क दी गहराई, लंबाई ते चुडाई भी पता है, उनु सब पता है, विश्वासी परम ग्यानी है ते विचारक परम अग्यानी है इसले ही साधे हंकार्न विश्वास विचता मजा होंदे विचार्च तकलीफ होंदे है क्योंकि विश्वास करके असी वी परम ग्यानी हो जानदे है विश्वास करके साड़े कोल वी सारे उत्तर आ जान दे हन हर चीज दा उत्तर है ते विचार करके साड़े जो बन्ने बनाई उत्तर सान वी खिसक जान दे हन ते होली होली हाथ खाली हो जान दे लेकिन त्यान रहे चूठे परम उत्तर, चूठे आखरी उत्तर सच्चे कम चला उत्रां तो भी बेकार हन उना दा कोई मुल नहीं है ये सलई हिंदोस्तानू सब पता है ते फेर भी कुछ पता नहीं है पर मात्मा दा पता है ब्रम दा पता है माया दा पता है कणक पैदा करन दा पता नहीं है स्वरग नरक सब पता है साइकल दा पैंचर जोडना पता नहीं है, छोट यां छोट यां छोट यां चीजां पता नहीं हैं ते वड़ियां वड़ियां सब चीजां पता हैं, शक उन्द है क्योंकि वड़ियां चीजां ताहीं पता हो सकती हैं, जद छोट यां चीजां नियां पौड़ियां तो कि तोड़ा स्वरग कि थी है, वोदी क्योंके कोई जांच नी हो सकती, इसले खुशे नाल पता है, फिर जिनु जो पता है, मुसल्मान अपना पता रखे, हिंदु अपना, जैन अपना, महावीर दे पैरुकार उस समय केंदे सन, तिन नरखन, बुद्ध दे पैरुकार केंदे सन, सत नरखन, ति बुद्ध दे पैरुकार महावीर दे पैरुकारानों केंदे सन, कि तोड़ा तीर ठंकर थोड़ा जियादा डूंगा नहीं जा सकया, अजे तेन दा ही पता लग सकया, मखली गौशाल दे पैरुकार केंदे सन, तोड़े दोना दे तीर ठंकर जियादा के सत्धाई कि सत्साओं कि सत्हदाई नाय rozmz उसनों जानादाई फिर विशाल टाटनों जान सक्दाई विचार दी पर केरिया जो नेड़ी है उन्हों जानन नाल शुरू हुंदी है विश्वास्ती पर केरिया जो दूर है उसनों मननन नाल शुरू हुंदी है विचार दी पर केरिया जो हाथ दे कोल है उसनों पहचानन नाल शुरू हुंदी है विश्वास्ती पर किरिया जो अंत ही उनके से दूर असीम कोने उपर खड़ा है उसनों मनन नाल शुरू हों दिये इसलए जांच दा कोई उपा नहीं हों दा एसलए विश्वासी कौम एक्सPERIMENTAL नहीं बन सक्दी क्योंकि परयोग ता हाथ दे नेड़े किता जा सक्दा दूर दा परयोग नहीं किता जा सक्दा विचार कर्णवाली कौम परयोग आत्मक हो जांदी है पर योग नाल विज्यान दा जनम हुंदे विज्ञान वसी जनम नहीं दे सके ते बिना विज्ञान दे इस देश दा कोई पविक नहीं है लेकिन इक गल ठीक तरह समझ लो जो बुनियादी सवाल उठेगा साइंटिफिक माइंड विज्ञानक मन ते विज्ञान दे द्वारा सिख्यत होया मन इना दोना चो बहुत फरक है विज्ञानक मन अलग गल है विज्ञान दी सिख्या लेा होया मन बिलकुल अलग गल है वो सिर्फ टेक्नीशिन है एक आदमी MSC हो जाए ते PhD हो जाए एक आदमी विज्ञान दी आखरी उपादी पाल है तावी विज्ञानक नहीं हो जानदा सिरफ उस ते कोड़ों information होंदी है संग्रे होंदा है लेकिन चित दा विज्ञानक होना दूसरी गड़ है यह हो सकता है कि ए आदमी फिर वी विश्वासी होवे ते विश्वास ही करदा चले आ जावे ए विज्ञानदियां के ताबा उप्ते वी विश्वास कर लवे इनू जो पड़ाया जावे हो मन लवे कि ए ठीक है न्यूटन ठीक है आइंस्टन ठीक है कल कहनदा सी क्रिशन ठीक हन महावी ठीक हन बुद ठीक हन जिस तरह शर्दा पूर्वकोना नो सविकार करदा सी उसे तरह शर्दा पूर्वक आइंस्टन नो सविकार कर लवे ताई विज्ञानदा ग्रेजुएट हो जाएगा लेकिन विज्ञानक नहीं हो सकेगा इसलिए असी हिंदोस्तान चीक हिंदोस्तान नो साइन्टिफिक माइन्ड दे जरूर्थ है ताई असी समझ रहे हैं असी उनिवस्टियां तो साइस से ग्रेजुएट करड के काम पूरा कर लवांगे वो पूरा नहीं होन वाला क्योंकि ओ जो साइस सा ग्रेजुएट है वो भी उनिवस्टियां चीक निकल के कोड़े ते बैठके लाड़ा बन जन दे वो भी बैंड वाज़ा जोंदा होया शादी करन चला जन दे वो भी जनमकुणली विखा के मिती कडवा लन दे वो भी हाथ दी रेखा विखा के पुछदा है प्रिख्यांदी प्रिख्यांच पास होईगा कि नहीं? ताल मिलेगा कि नहीं? ईजो आदमी है, एक ग्रेजुएट हो जाएगा। एक विज्ञानदी प्रिख्यांपास करलेगा। लेकिन विज्ञानक, विज्ञानक होना दूसरी गलने, ते विज्ञान दे ग्रेजुएटा नाल देश नहीं बदलेगा, विज्ञानक चित नाल देश बदलेगा, विज्ञानक चित दा मतलब है तरक करन वाला चित, प्रशन पुछन वाला चित, जल्दी नाल उत्तर मन लेन वाला चित नहीं, जदों तक पुछ सके, पुछवन वाला चित, पुछदा ही जान वाला चित, लेकिन असी हजारां सालां तो जए चित दी गर्दन कट देती है, सुने मैं कि जनक नेक बहुत वड़ाई कट कीता, उस जमाने दी सारे विग्यानियान, सारे ग्यानियानू दोबारा बदलन दी जरूरत आ गई, जनक दे जमाने दे जिनने ग्यानी सन, उन्हें कठे किते सन, उन्हें एक हजार गौँआ अपने दरवाजे ते खडियां का रखियां सन, उन्हां गौँआ दे सिंगाउते सोना चड़ा अधिता सी, हीरे जार देते सांते क्या सी, के जादा ग्यानी होएगा, उन्हा गउवानू लाजाएगा, वड़े वड़े ग्यानी आई, वड़े वड़े पंड़त आई, विचारक आई, सबाच बहुत बैस होई, पिछो याग वलक्यानू खबर मिली, उवी आया, उपने चेले आनू लाखे आया, उदरवाजे ते अं गउवान तो पिछ खड़ियां बहुत थाग गया होन गया, सारी सबा कबरा आदे, जनक भी कुछ बोल ना सक्या, लेकिन कोई भी ये ना समझ सक्या कि इस तरह हंकार दी पाशा बोलून वड़ा आदमी ग्यानी नी हो सक्या, याग वलक्या अंदर गया, अक्रदा होया, उन के हंकार जो है, वो सदा अग्यान दे उपर खड़ा होंदा है, सुवाला तो बहुत कबर होंदा है, शर्दा मंगदा है, गार्गी पुछ दी चले गई, याग वलक्या ने आखिर्च किया, जो भी है सब ब्रह्म है, गार्गी ने पुछिया मैं जानना चौनिया कि ब्रह्म किस उपर अदारत है, याग वलक्या ने किया, गार्गी, हुन जबान बंद कर, नहीं ता तेरा सिर ला दिता जाएगा, ते उस सबादे सारे लोग चुप चाप बैठे सुन दे रहे, ते जनक भी चुप चाप सुन दा रहा, एस इस इस्तरी ने ठीक स्वाल पुछिया, एस होर सुआल पुछेंगी, ए सुआलां दी अत्त होगे, ए हाद तो बार जा रहा है, ब्रह्म दादार ना पुछ, पर जदो कहने हैं सुआलां दी हाद होगे, वो तो विज्ञानक चेत्व मर जान्द है, असल चिभी ज्ञानक चेतले ए अत्त सुआल है नहीं, अजे या कोई स्वार नहीं है जो न पुछ आप्छेया जा सके ये करजेया कोई स्वार है जो नहीं पुछ आ जा feder फिर लूह है बंदिदा सब है न पुछ आ जाना चाहिए क्योंकि जरूर डुंगा है जिनदीदा स्वार होगा जो ने पुछ आज आ सके चाहिए गारगी चुप हो गई, उस सबा चुप हो गई, याग विलक्या गउँआनों केर के चला गया उस दिन तो 5000 साल हो गए, असी अत्त सुवाल नहीं पुचे जदों अत्त सुवाल नहीं पुचे, फिर हिमत तुट दी चलेगी, फिर असी सुवाल पुचने ही बांद कार देते फिर असी जवाब मां उत्ते ठैर के, उन साधे कोल जवाब सब हों, सुवाल बिलकुल नहीं हो हर चीज दा उत्तर है, सुवाल बिलकुल नहीं है, ते पिंड पिंड गुरु बैठे हैं, नगर नगर गुरु को मरे हैं, सादू हैं, सन्यासी हैं, मुनी हैं, उन लोका नू समझा रहे हैं, शर्दा रखो, शर्दा रखो, शर्दा रखो, लोका नू सवा रहे हैं, चंगासी के जहर प्यादन दे, शर्दा तो कट खतरनाक से दुन्दा, आदमी मर जन्दा है, ता ठीक सी, आदमी जियुन्दा विये, ते आत्मा मर गई है, उस सवाल पुछन नाल जो अभा होंदी है, संगर्शकर नाल विहार दा जो बल होंदा है, अग चो लंगन नाल सवाल दा जो न खार होंदा है, उस सब गवाज गया, सब मन्दा हो गया, एस चुरस्ते उत्ते मैं दोहरा के याग वलक्या किते सुन दे हून, मैं कहना चोंदा के गारगी हून अत्त सवाल पुछेगी, ते याग वलक्या गवाँआ वापस मोड जाओ, उने नहीं चलेगा, अत्त सवाल प विश्वास उत्तर सविकार करते हैं, ते आन रहे, सुवाल पुछे वी उत्तर मिल दे हैं, लेकिन वो अपने हुन दे हैं, बिना सुवाल पुछे वी उत्तर मिल दे हैं, वो सदा दूसरे दे हुन दे हैं, दूसरे दा उत्तर कदी किसे देश्ती प्रतिबानु अग्ये नह अपना उत्तर चाहिद है, ते अपना उत्तर उसे दे कोल हुन्द है, जिस दे कोल अपना स्वाल हुए, जिस दे कोल अपना स्वाल ही नहीं, उदे कोल अपना उत्तर के में हो सकत है, उस दे कोल बारोड बेहे उदा अरुत्रां दा संग्रे हुन्द है, जिना दे थले छती जन्दियत आदमी डुब जन्द है। जीवन दे सारे स्वालानों शक फड़ लवे। उन्ने जोर नलसी विचार्च लग जावांगे। मज़ा यह है। शक फड़दा है ता विचार करना ही पयंदा है। बचन दा तरीका नहीं। कोई एसकेप नहीं। पजन्दी सुहूलत नहीं। जेकर शक फड़ेगा ता विचार करना ही पयेगा। ति जेकर शक नहीं फड़ेगा फिर विचार दी कोई जरूरत नहीं रह जान्दी। फालतू है विचार वियर्थ दी मेनत दे। असी एक एक बच्चे नू शर्दा सिखा रहे हैं। पयो अपने बेटे नू कह रहे हैं विश्वास रखो क्योंकि मैं जू कहनता है वो ठीक ही होएगा। अनुभवी जरूर है पयो। उमर चु वड़े हैं लेकिन जिन्दगी जो सब तो वड़ा पाट सी खा सकती है उनुखुझ गए। वैसी कि किसे उपर शर्दा ना थोपना नहीं ता उदे विचार दा जनम नहीं हो सकेगा। उस उपर शर्दा थोप रहा है बाप थोप रहा है माँ थोप रही है उन्हानु सौख है क्योंकि बच्चेयां दे सुवाल तकलीफ चपांदे हैं अत सुवाल हो जांदे हैं जिकर जवाब दियो ता हो डूंगी या गला पुछनगी इसलिए बाप पहले ही सुचेत हो जां एत्थी गल कतम करो असी सब जान दे हैं तुसी वी जान जाओगे जदो उमर आएगे अन्बव आएगा बच्चे सुवाल पुछ दे होंदे हैं बुड़े उत्तर लेके मार जांदे हैं सब बच्चे फिर ए सुवाल उठाना चांदे हैं ओही जो दुनियाज पहली वारी ब साड़ी सिख्या सिर्फ उनानू उत्तर से खौंदी हैं गुरू भी ढंडा लेके उनानू उत्तर ठोक ठोक के से खौंदा रहन दे हैं साड़ी सारी सिख्या दा परबंद उत्तर से खौंदा परबंद हैं असी कंप्यूटर वांगों आदमी फीड करदने हैं हर चीज दा उ अफ्रीका के थे है ए रिया पाणी के में बंद है इस तरह मण में सब उत्तर दे दन्या ते भी 25 साल दी बे हद अनमनुखी सिख्या दे विच्छो लंग के जिस्ट मां बाप प्रा परवार अधियापक सब शामल हन बच्चे दी पर्तिबा बंद कर देगी फिर उस स्वाल पुछदी ही नहीं फिर उत्तर बंद के बैठ जान दी है ते ओ आदमी मर गया सची गले है कैसी मर बहुत पहला जाने है दफनाई बहुत बाद इच जाने है बड़ा फासला होगया मर नते दफनौन वीच बाट कट खुशकिस्मत लोग हन जो से दिन मर दे हैं जिस दिन दफनाई जान दे हन कोई 30 साल च मर जान दै कोई 20 साल च कोई 70 साल च दफनाई आ जान दै कोई 80 साल च उने अमरीका दे हिप्पियान एक छोटा जा नारा देता है, उन नारा मैनों बहुत प्यारा लगया, उन नारा बहुत अजीब है, उनने नारा देता है कि ती साल तो उत्ते दे आदमी दा प्रोसा ना करें, क्योंकि ती साल तो उत्ते दे आदमी दा जियों दा होन दा ही तो नहीं है, वो आम तोरती मर गया हूं है, इस विट सच्चाई है, ए गली कदम चूट नहीं लग दी, इस विट सच्चाई है, मार ही दिन देयां सी, इस अनुपर किरिया बदलनी पवे, एक एक कर्च सुवालनू जगोना पवे, सब सही योगी हो सकते हैं, सुवालनू जग ते जेकर बचेयां दे सुवाल जगाए जान, ते उनानों शक दिता जावे, ते अदे आपक दे दर्वाजे ते उवड़े सुवाल पुछ दे हुए, पंचन ते सिख्या दे मंदर तो मुड़े समें, होर वड़े सुवाल लेके मुड़न, ता मुलक दा सारा मन, जो सौंग जाग सकते हैं, वाज जाग सकते हैं, कोई कारण नहीं है, लेकिन उसे बहुत तकलिफा हैं, की होएगा उना दा, जो विश्वास उपर ही जियो रही हैं, ते विश्वास उपर बहुत कुछ जियो रही हैं, की होएगा उना दा, जो विश्वास उपर ही टिके हैं, ते इसलिए यो शक उठान वाड़े लोकान तो पैपे थान, वो कबराए हुई हैं, उचोंदे हान के शक नू ना उठाओ, क्योंकि शक बगावत लिया सकते हैं, इसलिए यो चोंदे हान लोकान नू सबर सिखाओ, ताके सबर बगावत नू मार देवें। पोर तरांदे ड्रग्स कोजे गए हम, ते कुझ जई केमिकल विवस्थावी कलपनाच आ गई है, जेस डाल मुनुख दे अंदरो असंतोश नू दूर केता जा सकते हैं। कि इस तरांदे तरल पदारत खोज लए गए हम, जो आदमी दे अंदरो अस्शांती नू, असंतोश नू, विद्रो नू खो सकते हम। ता मेरा मन कीता कि उस लेखक नू एक पत्तर लिखा, कि तू होन खोजे ए, ये बहुत पुराणी खोज है। पारत ने पंच हजार साल पहला खोज लई है। लेकिन असी अध्यात्मक तरकीबा खोजिया है, पौतिक तरकीबा नहीं। असी किसी आदमी नू इंजेक्शन देके, संतोष दी होर भी चंगी विवस्था कोजी सी। असी संतोष ही प्योंदेसी बचपन तो ह। असी ऐस देश नू संतोष ठी रख्या है। असी उस बिंदू तक ना जान देता जथे असंतोष शुरू होन दें। क्योंकि जित्ते असंतोष शुरू होन दें। ता फिर boiling point बहुत दूर नहीं रहन दा। फिर उबलन दा बिंदू भी कोड आएगा। करंती होएगी। असंतोष है आग। जिकर वद्धी तुरी जाए ता एक बिंदू उत्ते evaporation पाणी पाफ मनेंगा। छिलांग लगेगी, क्रंती हो जाएगी। इसलिए असी संतोष सुख होने रहे हैं। असी कहने हैं संतोष सब तो वड़ा तर्म है। संतोष तो वड़ा अतर्म नहीं हो सकता। क्योंकि तर्म दा मतलब जेकर गती है। जेकर तर्म दा मतलब विकास है। जेकर तरम दा मतलब तरक्की है, जेकर तरम दा मतलब रोज अगे जाना है, ता संतोष तरम नहीं हो सकता, असंतोष तरम होईगा, असी सिखोने हैं, संतोष जिनू मिल गया, उन्हों सब मिल गया, नहीं, गल उल्ट है, संतोष जिनू मिल गया, उन्हों सब नहीं मिल जाना है हां सब जीनु मिल जान दा है, ऊनु संतोष जरूर मिल सकता है, लेकिन असी संतोष नु पहला प्या दिने हैं, ये सब यात्रा बंध हो जान दी है, चपड़ बंजान दा है, एक नदी जेकर संतोष्ट हो जाए ता तला बंजाएगी, सागर नहीं बन सकती, किमें बनेगी ताव जावे कि थी? पहाडा नू तोड़े क्यों? लड़ी क्यों पत्राघनाल? रस्ता क्यों बनावे? अनजान, अनवाकप खाण्या, कढ़्डा विच्ट पठके क्यों? सागर दा की परोस है? सागर होई गई, इदा की परोस है? सागर है बहुत दूर गंगा है गंगोतरी विच सागर है बहुत दूर इनना लम्मा फासला कोई रस्ता बचिया नहीं पके सिमेंट रोर नहीं अथर तोर नेहन रस्ता वनोना है अन्जान अन्वाकफ नहीं जिदा टिकाना पता नहीं किथे है किथे जना है कौन जना है संतोश कर लवे गंगा ता गंगोत्री रह जाए फिर गंगा ना बन सके पता है गंगोत्री उत्ते गंगा बहुत वड़ी नहीं है हो भी नहीं सकती वो ता सागनल मिलन सम्में वड़ी हawiं दी अमेजान नदी दुनिया दी सब तो बड़ी नदी है अमिजान नदी दुनिया दा सब तो ज्यादा पानी है लेकिन अमिजान नदी जित्थो निकल दी है वो जगा सब पार्तियानों को मौन वाली है होर किते उन्हानों लेके जान दी जरूरत नहीं है सब पार्तियानों अमेजान नदीदे जनम सरोते ज़रूर ले जाके खड़ा करन बड़ा है उत्थे जथे अमेजान निकल दिया है वो थो सरफ एक-एक बूंद टपक दिया है ते एक-एक बूंद टपकन विच भी दो बूंदा विच कार 20 केंट दा फासल है एक बूंद डिग दी है फिर 20 केंट बाद दुजी बूंद डिग दी है एक अमेजान नदीदा जनम सरोते है किनी खुश किस्मती हुंदी है इस नदीदी के थे त्रिप्त हो जांदी है थे संतुष्ठ हो जांदी है तह बूंद ही रह जांदी शायद बूंद भी न रह जटी लेकिन यह अमिजान सागर बन जटी है यात्रा कर दी है असन्तो़ दि, हो रगगः हो रगः पजी चले जटी है पारती प्रतिबा बूंद रह गई है सागर नहीं बन सकी संतो़ पकड़िया गया है जो है चुपचाप सविकार कर लिया है सदे सारे सिखेक समझा रहे हैं कि जिरूरतां कट करो सड़ी सार्य द्यापक समझा रहे हन, सुंगडो, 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 बिल्कुल बूद रहे जो, सड्य द्यापक समझा रहे हन, सब सुंगडो, जीवन केंदै फैलो, जीवन केंदै विस्थार करो, जीवन केंदै जाओ, दूर्नू, होर नंतनू, यहोर, सड्य द्यापक केंदे हम सुंगडू, हाद चोटी करो, होर चोटी करो, जिन्नी भी है बड़ी है, होर चोटी करो, होर सुंगडू, ते मर जाओ, कबर्च समा जाओ, तब परम स्थितीनु प्रापत हो जाओगे. जिन्दगी ते विस्थार, जिन्दगी ते सूतर है, विस्थार. इते सब वड़ा हन्दा है, एक बीज बीज दाइए, तए एक द्रख़त पड़ा हन्दा है. छोटा जा बीज इनना वड़ा द्रक्त बन जानद है कि हजार बैल कड़ियां था ले राम करन ते एक छोटा जा बीज बीज देए ता उस द्रक्त होते अर्बा बीज पैदा हुंदे हम कि ना फैला कर लिया एक बीज ने एक छुटा जिया बीज लेके अरब बीज हो गया अरब बीज बीज़ी फैलधा तुरिया जाएगा जीवन विस्थार है मेरी सोच मताबक ब्रحمदाई कही अर्थ है उस शबद दावी वही अर्थ है ब्रحم शबदा अर्थ है फैला विस्थार जो फैल दा ही चला जन्द है जो रुकदा ही नहीं जो अंत ही इन फैला है ब्रह्म शबद दा मतलब यही है ब्रह्म दा मतलब हुन्द है Expanding होने अंस्टेंदे बाद यह पता लगया है कि विश्व जो है ब्रह्मंड जो है वो फैल रहे है वो expand कर रहे है वो ठहरे होया नहीं है सारे पासे अर्बा कर्बा मील प्रती सकिंट दे सावनल फैल दे तुरे जा रहे है जिमें कोई हवा दा गुबारा होए रबड दा ते उस विच असी हवा पर दे जाए तो फैल दा जावे इस तरह ये साड़ा विच्व ठहरे होया नहीं है ये फैल दा तुरे जा रहे है ये दिया हद्दा रोज वो डिया हो रहे है ये अंतहीन फैला है जिन्नों पहली वारी ब्रह्म शबद सुजया हुए ओ आदमी निराला हुएगा क्योंकि ब्रह्म दा मतलब हुँदा है फैल दा फैल दा ही तुर्या जाना लेकिन किन्ना निराला है जिन्ना लोकाने बेहद शबद लभ्या उना लोकाने ही संगूरंदी फिलोस्फी लभ्य वो कहन दे हान सुंगर दे तुर जाव आतंत्याग अरुची विराग सुंगड़ों जो है उस तो पज्यों ते सुंगड़ दे जाओ, जो दों तीक बिलकर मरना जाओ, उदों तीक सुंगड़ दे तुरे जाओ संतोष इस ता अधार बढ़ियां, सुंगड़न इदा करम बढ़ियां, ते पारदियात्म सुंगड़ गई, ते संतोष्ठ होगी हुन जरूरत है कि फैलाओ इन इस चो राहे उत्ते फैलन ता निर्ना लेना पहेगा चड़ो संतोष लियाओ नमें असंतोष नमें डिसकंटेंट दूर नू जित्तन दी, दूर नू प्रापत करंदी, दूर नू पलब्द करंदी तूर अंदर ले तांग नू जगाओ प्यास नू जगाओ कि जो प्रापत करंजयोग है, प्रापत करके रहांगे जो नहीं प्रापत करन जीओ, उन्हों भी प्रापत करके रहांगे, ताके इस मुल्क दी परतिबा विच प्रान पॉन ते दी अंदरों कुछ जगे, क्योंकि जदों ही कुछ जगदा है, उदों फैलना चांदा है, ते जदों फैलना नहीं चांदा, तुसी फेर ता सौन दे बगैर कोई कम नहीं कर सकते, सौन जान दा ऐसा था, प्यास जगवणी है, डिस कंटेंट असंतोश, कि ते अगस्तीन ने एक शबद लिखिया है, वो फेर मैंनू प्यारा हो गया, लिखिया है उन्हें, कि तार्मिक असंतोश, तार्मिक पवित्तर असंतोश, डिवाइन डि सकनेक्ट, सच विट असंतोश तो ज्यादा पवित्तर होर कुझ भी नहीं, क्योंके असंतोश गती है, विकास है, बदल है, करांती है, इसलिए आज दी चर्चाचे सूतर दोहरादे मां ती गलपूरी करां, विश्वास नहीं, चाहिदै विचार, अन्नापड नहीं, चाहि दे विज्वानक चिंतन, संतोश नहीं, चाहिदै असंतोश, अगती नहीं, चाहिदी ये गती, चाहिदी ये प्यास, अनंत नो जित लैन दी, फैल जान दी, काश, पारते मंच, अनंत दीये तीवर प्यास, जाग जावे, तासी अपनी सुत्ती हुए आत्मानों दुबारा सक्दियां ते तयान रहे 1 जागिया होया पारत की निरना लाँ सकेगा की इस च॔राहे तो कि अधे जाईए सुता होया पारत ता इस्ट च॔राहे उते अफीम खाके सुता रहेगा अफीम दियासी चंगे चंगे ना रखे हम किसे अफीम दी पुड़ी उपर लिखे है राम नाम किसे अफीम दी पुड़ी उपर लिखे है भगवत भजन किसे अफीम दी पुड़ी उते कुछ होर किसे अफीम दी पुड़ी उपर कुछ होर किसे अफीम दी पुड़ी पुड़ीयां त्यार हन पगत अफीम दियां पुडियां लेके चुराहे चु सौं रहे हन ते तुसी पुछ देओ के समाज बदला दे चुराहे होते है ते समाज अफीम खाके सुता हुए है केहा बदल केहा केडा चुराहा कित्थे जाना है चणजच ना पओ अफीम लो सौंज़ो सौं़ तो ज्यादा सौक सुहूलत होर कुछ भी नहीं है इस सबंद वेच जो सुवाल होंता तुसी लिख देओगी कल स्वेरियों ना दी गल कर सकी मेरी अंगलानू इने शांती ते प्रेम नाल सुनेया उसलई तानवा दी है ते आंत्वेच सब दे अंदर बैठे परमात्मानू परणाम करता है मेरा परणाम सविकार करो तानवाद